तो गाईज अगर आप भी अपने मोबाइल के डिस्प्ले आर से परसान है जैसे कि आपको यहां पर दिखाई दे रहागा जैसे मैं अपने मोबाइल का नेट आउन करता हूं तो मेरे पास यह डिस्प्ले एर्ज आना सुरू हो जाता है अगर आप रियलमी का मुबाइल तो आपको क्या करना है अगर आपके साथ प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको कुछ नहीं करना आपको क्या करना है simple अपने mobile के settings को on करना है कि इसको बंद करना बहुत ही असान है आपको यहाँ पे settings में आना है और settings में आने के बाद अब आपको क्या करना है अपने settings में यहाँ पे search करना जैसे कि देखिए फिर से यहाँ पे एक ads आ गया तो इस पकार के ads में काफी ज़्यादा परसान हो गया और बहुत ज़्यदा यूटूब पे सर्च करने के बाद मुझे कोई भी सही सोलुसन नहीं मिला फिर बाद में मुझे जाके पता चला कि इसको कैसे बंद करना तो आपको क्या करना है ऐसे यहां पर इसका ऐसा आपको भी यहां पर दिखाई देगा आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है इस क्लिक करने के बाद आपको यहां पर देखिए एक गोल सरकल यहां पर दिखाई दे रहोगा लेकिन यहां पर जो आपको दिखाई दे रहा है आपको क्या करना है आपको इसको open करना है यहाँ पर देखे गोल सर्कल दिखा इह दाँ है Airtel Express के ऊपर इसको open कर लेना है जसे मैं यहाँ जोड़ाइद आप देखे इसको हम on install करेंगे अगर हम इसको on install कर देंगे तो वो पर्मानेंट के लिए ब्लॉक हो जायेगा यही problem का मेंजर है तो हमें इसको अनिस्टल कर देंगे अगर आपके मुबाइल में यह सो नहीं होता है तो आपको क्या करना है simply आपको इसको अगर चेक करना है सेटिंग अगर चेक करेंगे ना तो यह कभी कभी दिखाई भी नहीं देता है मेरे यहां पर दिखाय दाRY आपको यहां पर सो भी नहीं होगा तो इसके लिए आपको यहां पर कर देंगे यह मुपाइल में लच करेंगा और जो भी प्रक्राबल्लम हो सब्सक्राव करना हो तो और कलर सिस्टम दिखाई देरा है इसको आपको किल nhất इसको कर दोनों सेटिंग उसके बाद फिर से पलिस्ट में जाएंगे है अब चेक्क करेंगे तो आपको यहां पर क्लिक करना है और इसको यहां पर Comptor कर देना है जैसे यहां पर कर दिया अब जो भी problem हो रहा था दिस्प्रेफर हम ब्लोग हो गया है अगर आपके साथ भी आप सब्राइब करिए आप जो भी problem हाँ आप Alex कर दियो अच्छा लगा हो लाइक करी और सब्सक्राइब करें मिलते हैं अगले वीडियो में जैहें ज़क हो